होगा यार। और वीडियो अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करो और शेयर कर दो यार जिसको भी ज़रूरत है, क्योंकि किसी न किसी को तो ज़रूर ज़रूरत पड़, पड़ेगा इस वीडियो का, जिससे कि उसको एक होप मिले, उससे उसको अगर कोई डाउट था वो क्लियर हो, या फिर किसी भी तरह का कुछ भी अगर उसको दिक्कत था वो क्लियर हो जाए। प्लीज़ शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। CA FOUNDATION ट्रेंड सिर्फ तुम्हारे लिए है, सिर्फ तुम्हारे जर्नी में तुम्हारी हेल्प करने के लिए है, मेरा कुछ नहीं जाएगा, सिर्फ तुम्हारे मदद मैं करूँगा। तुम आगे जाओगे अगर पास हो गए तो, तुम फेल रहो, फेल हो गए तो तुम जहाँ थे वहीं रह जाओगे। इसीलिए मैं कह रहा हूँ इस चैनल को सब्सक्राइब करो और जितने भी वीडियो मैंने अपलोड किया है एग्जामिनेशन का कॉपी से रिलेटेड, वो सभी वीडियो प्लीज़ देखो यार, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो तुम देख लोगे तो तुमने कितना भी पढ़ा है फ़र्क नहीं पड़ता है, उससे तुमको एग्जाम में क्या करना है, उस तीन घंटे में क्या करना है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो उस तीन घंटे का जो माइंड मेकअप होता है वो मैं अपने वीडियो में तुमको बता दिया। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, तब तक के लिए जय हिंद। Okay, welcome to our YouTube channel CA foundation trends. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बीसीआर के सर्टिफाइड कॉपी के बारे में, क्योंकि आज से दो दिन पहले मैंने लॉ का सर्टिफाइड कॉपी दिखाया था, जिसमें मैंने बताया था कि कैसे एक CA स्टूडेंट्स लॉ में टॉप करते हैं। तो वो वीडियो नहीं देखा है तो वो वीडियो जरूर देखना, क्योंकि वो वीडियो में तुमको मैं एक एक चीज बताया हूँ कि तुमको कैसे कैसे कहाँ क्या लिखना है और क्या प्रेजेंट करना है, क्या प्रेजेंट नहीं करना है और क्या करना है और क्या नहीं करना है। उस वीडियो में सब कुछ दिया हुआ है। उस वीडियो को तुम फॉलो कर दिए तो तुम्हारा गारंटी मैं ले रहा हूँ कि यार तुम्हारा साठ में से पैंतालीस पचास डेफिनेटली आ रहा होगा। तो वो वीडियो नहीं देखे हो तो इधर देखो आई बटन में दे दे रहा हूँ, यहाँ पे वो वीडियो जरूर देखना। और चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, क्योंकि उस वीडियो में कमेंट सेक्शन में बताया गया था कि भाई बीसीआर का भी वीडियो दो। बहुत लोगों ने कमेंट किया कि बीसीआर का भी सर्टिफाइड कॉपी दिखाओ, तो उसी संदर्भ में ये वीडियो होने वाला है। तो इस वीडियो में आज हम बीसीआर का प्रॉपर एनालिसिस करेंगे कि भाई बीसीआर ने क्या प्रेजेंट करा। तो उससे पहले चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करो और सपोर्ट करो हमारे छोटे से सीएस कम्युनिटी के फैमिली को, जिससे कि ये एक बड़ा फैमिली हो पे आ चुके हैं। अब हम अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे देखेंगे, क्वेश्चन भी देखेंगे और आंसर भी देखेंगे कि क्योंकि क्वेश्चन के अकॉर्डिंग मैं बताऊंगा तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा कि अच्छा इस क्वेश्चन का ऐसे आंसर लिखना है, इसका इतना लेंथ रखना है। एक एक चीज़ बताऊंगा। बस शर्त यह है कि प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करो। बहुत मेहनत कर रहा हूँ लेकिन किसी भी तरह का कोई ऐसा रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो और शेयर कर दो जो भी नीडी पर्सन है। चलिए इस वीडियो को ज़रूर अंत तक देखना। सबसे पहले देखो ये बीसीआर का सेक्शन बी है और 40 मार्क्स का आज हम एनालिसिस करने वाले हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो क्वेश्चन नंबर सेवन ए का एक पैसेज दिया हुआ है जिसको आपको पढ़ के इसका आंसर देना है। इसमें चार, चार क्वेश्चन पूछ रहा है, जो कि तीन क्वेश्चन एक एक मार्क्स का है और दो, एक क्वेश्चन दो मार्क्स का है। तो देखते हैं भाई ने कैसा आंसर लिखा है। तो यहाँ पे देखो, सबसे पहले तो कोई भी फर्जी बाड़ा हुआ नहीं है। यहाँ पे तुम देख सकते हो कि institute of chartered accountants of India का एक सर्टिफाइड कॉपी है। यहाँ पे ICAI का लोगो भी दिया हुआ है और मुहर भी मारा हुआ है। तो किसी भी तरह का डाउट मत रखना कि कोई फर्जी कॉपी दिखा रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हो कि ICAI 86 मार्क्स दिया है इसको। अब इसके आंसर पे जाए तो आंसर में सबसे पहले क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन सेवन ए बनाया है। क्वेश्चन सेवन ए से ऊपर देखो क्या लिखा हुआ है, सेक्शन बी, यानी कि आपको आंसर प्रेजेंट करने से पहले सेक्शन जरूर लिखना है, क्योंकि लॉ में सेक्शन ए है लॉ और सेक्शन बी है बीसीआर। तो कभी-कभी कुछ लोग डाउट, डाउट में रह जाते हैं, लॉ को सेक्शन बी डाल देते हैं यानी बीसीआर डाल देते हैं, और बीसीआर को सेक्शन ए डाल देते हैं लॉ समझ के। तो ऐसा गलती नहीं करना है, सेक्शन बी पहले डाल देना या फिर सेक्शन ए डाल देना। जो भी तुम पहले करोगे उसका सेक्शन तुम सबसे पहले डालोगे आंसर से पहले। और हमेशा कहा है कि क्वेश्चन नंबर बीच में डालना। बीच में देखो सेवन ए डाला है, तुम चाहो तो साइड में डाल सकते हो, कोई डाउट नहीं है। अब यहाँ पे देखो एक एक मार्क्स का क्वेश्चन था, तो इसका सबसे पहले लेंथ देखो, एक मार्क्स में कितना लेंथ दिया है, मैक्सिमम तीन लाइन का और मैक्स टू मैक्स चार लाइन का ये इसने लेंथ रखा है। तो एक मार्क्स के लिए तीन से चार लाइन से ज़्यादा लिखना ही नहीं है। और तुम पैसेज का मैं एक ट्रिक बताता हूँ, देखो क्वेश्चन क्या है, पैसेज है। पैसेज क्या है, तुम कैसे सॉल्व करोगे पैसेज। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, what are the indicators of reef decay. यहाँ पे एक कीवर्ड आ रहा है रीफ डेके। रीफ डेके क्या इंडिकेट करता है, तो पैसेज में तुमको जाना है। पैसेज में तुम देखो रीफ डिके के बारे में बोला है, देखना सारे पैसेज में तुम पूरे लाइन बाय लाइन जल्दी जल्दी कि रीफ डिके कहाँ लिखा हुआ है, उससे रिलेटेड जो भी उसका सजेस्टेड आंसर मिलेगा इसमें वो उसका आंसर हो जाएगा। और तीन से चार लाइन में आंसर लिखना, उससे ज़्यादा मत लिखना, एक नंबर पूरा मिल जाएगा। यहाँ पे देखो इस बंदे ने तीन लाइन में कंप्लीट कर दिया, पूरे एक मार्क्स मिल गए हैं। वैसे ही सेकंड लाइन में यहाँ पे तुम देख लो दो से तीन चार लाइन मैक्सिमम रखना, यहाँ पे देखो। तो इस तरीके से तुमको इसका पैसेज का आंसर देना है अगर एक मार्क्स का रहा तो। यहाँ पे देखो समरी बोल रहा है, यहाँ पे क्वेश्चन क्या बोल रहा है और क्वेश्चन फोर में बोल रहा है write a summary about passage, मतलब समराइज करना है पैसेज किस बारे में है। तो इसमें देखो पहले समरी लिख देना है बीचों बीच, यहाँ पे रोमन नंबर में क्वेश्चन नंबर भी लिखना है मार्जिन से पहले, और उसके बाद यहाँ पे समरी फॉर्म में इसने लिख दिया है। समरी देखो इसको कैसे सॉल्व किया है, पहला पैराग्राफ खत्म हुआ, उसके बाद एक लाइन छोड़ दिया, फिर दूसरा पैराग्राफ स्टार्ट किया। इस तरीके से समरी लिखा है। और इस समरी में क्या होना चाहिए, तुमको इस पैसेज में हर वो इंपॉर्टेंट कीवर्ड उठाना है। उठाओगे कैसे, अंडरलाइन कर देना। अंडरलाइन करने के बाद यहाँ पे तुमको उस कीवर्ड का हेल्पिंग वर्ड से उसको सॉल्व कर देना है। ज़रूरी नहीं है कि पैसेज में तुमको टू कॉपी लिखना है, हेल्पिंग वर्ड्स इस्तेमाल करके कीवर्ड्स को डाल देना और ये समरी तुम्हारा सही हो जाएगा। आशा करता हूँ कि आपको बिल्कुल समझ में आ रहा होगा, मैं अच्छे से आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। अब देखो सेवन बी है, सेवन बी में क्या बोला था, सेवन बी में देख लेते हैं। सेवन बी में भी पैसेज से रिलेटेड है, बोल रहा है मेक नोट यूजिंग हेड, यानी नोट मेकिंग का बात कर रहा है, और सब हेडिंग, एब्रीविएशन और when ever necessary, note making का बात कर रहा है। नोट मेकिंग इसने कैसे बनाया है, और देखो बी का सेकंड क्या है, समरी बताना है। समरी यहाँ पे ऑलरेडी दिया हुआ है, तो उसको पढ़ के इसका समरी बनाना है। देखते हैं भाई ने कैसे आंसर लिखा है। यहाँ पे देखो इसने पहले नोट मेकिंग को बनाया है, नोट मेकिंग में पहले उसका हेडिंग दिया है बीचों बीच, क्योंकि नोट मेकिंग का हेडिंग सबसे पहले जाएगा। उसके बाद हेडिंग डाला है, हेडिंग डालने के बाद देखो पहला हेडिंग, पहला हेडिंग में इसने वह वर्ड को चुना जो बिल्कुल एक्सट्रीमली डिफरेंशिएटेड वर्ड है, उस वर्ड को उठा के पहले पहले हेडिंग में डाला और उस वर्ड का क्या मीनिंग है उसको सब हेडिंग में, सब हेडिंग देखो कैसे डाला हुआ है, one point A, one point B, one point C. इसी में सिर्फ जो हेडिंग डाले हो उस हेडिंग से रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट वर्ड्स है उसको उठाना है। और इस नोट मेकिंग में एक और कॉन्सेप्ट होता है, और बाकी का बिल्कुल दोस्तों वैसे ही करना है, एक लाइन जरूर छोड़ना क्योंकि गैप रहना चाहिए एक लाइन का, फिर दूसरा इम्पोर्टेंट वर्ड को उठाना। ये दूसरा इम्पोर्टेंट हेडिंग कहाँ से आएगा, दूसरे पैराग्राफ से उठाना, क्योंकि एक पैराग्राफ में एक ही लेना, उसके बाद उसी पैराग्राफ में और भी उसका मीनिंग दिया हुआ होगा जिसको तुमको सब हेडिंग में डालना है। ये जो देख रहे हो one point A, one point B, one point C, तो इस तरीके से इसको सॉल्व करना। अब देखो जैसे कि तीसरा हेडिंग है, चौथा हेडिंग है, यहाँ पे बोला था की एब्रीविएशन। जी नोट मेकिंग में की एब्रीविएशन क्या होता है, यार तुम नोट मेकिंग पढ़े हो तो तुमको जरूर पता होगा कि की और एब्रीविएशन क्या होता है। की मतलब क्या हुआ, कोई भी इंपॉर्टेंट वर्ड जिसका शॉर्ट फॉर्म है। जैसे यहाँ पे देखो एग्जाम्पल देखो, पोटेंशियल है पहला, एब्रीविएशन का मतलब होता है उसका एक तरीके से फुल फॉर्म, और की मतलब होता है उसका शॉर्ट फॉर्म। तो की में क्या लिखा है, पोटेंशियल है। यहाँ पे देखो P T N T L, ऐसे एक शॉर्ट वर्ड दो चार वर्ड में मिला के बना देना। दूसरा देखो decision, D E C I S I O N है, तो यहाँ पे क्या लिखा है डी सी एस एन। तो ऐसे शॉर्ट वर्ड्स को पहले की में डाल देना, फिर उसका फुल वर्ड लिख देना एब्रीविएशन में। तो इस तरीके से नोट मेकिंग बनेगा। और नोट मेकिंग कितने मार्क्स का था, नोट मेकिंग इस, इसमें आपका जस्ट ए सेकेंड दोस्तों, नोट मेकिंग इसमें आपको तीन मार्क्स था, तीन में से इसको दो मार्क्स मिला है। यार कितना अच्छी बात है, तीन में से दो मिली है। उसके बाद सेकंड में जाएं तो वही समरी है, समरी एक नंबर का था, इसको एक में से एक पूरा मिल गया। तो दोस्तों बिल्कुल अच्छा इस, इसने सॉल्व किया है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। यार समरी तो तुमको पता ही है, इतना तो डिटेल में बताने की ज़रूरत नहीं है। फिर इसने क्या सॉल्व किया है, क्वेश्चन एट ए, देखते हैं एट ए में क्या है। <clears throat> एट ए में बोल रहा है define vertical and chain network under a network in communication. देखो कम्युनिकेशन, सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा बीसीआर में तुम कम्युनिकेशन छोड़ के जा रहे हो तो तुम पाँच से आठ मार्क्स छोड़ के जा रहे हो। कम्युनिकेशन करना है वो सबसे इजी है, तो उसको सॉल्व कर सकते हो। यहाँ पे देखो सीधे दो मार्क्स का आया है और बोल रहा है डिफाइन करें, बताएं क्या है वर्टिकल नेटवर्क और चेन नेटवर्क। तो देखते हैं भाई ने कैसे सॉल्व किया है। यहाँ पे देखो बीच में क्वेश्चन मार्क डालकर पहले हेडिंग डाला वर्टिकल नेटवर्क, फिर वर्टिकल नेटवर्क का मीनिंग डाल दिया। यहाँ पे देख सकते हैं वर्टिकल नेटवर्क यूजुअली सामान्य तौर से take place between superior and subordinate. Superior का मतलब पता ही होता है, सीनियर लेवल का कोई एम्प्लॉय या कोई भी, जैसे मैनेजिंग डायरेक्टर्स वगैरह है सब, और सबऑर्डिनेट जैसे कि तुम्हारा क्लर्क हो गया या फिर सुपरवाइजर हो गया, ये सब मतलब इस तरीके से इसका मीनिंग देना है। मीनिंग देने के बाद एक चीज़ ध्यान दो, यहाँ पे इस बंदे ने डायग्राम दिखा दिया। जी आप डायग्राम बना के दिखाएंगे तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा, वो ज़्यादा इम्प्रेसिव लगेगा एग्जामिनर को कि हाँ भाई जो, जो भी ICAI का सजेस्टेड आंसर होगा या कोई भी आंसर शीट होगा, मार्किंग सिस्टम होगा, उसके अकॉर्डिंग ही इसने सॉल्व कर दिया। तो यार सब कुछ यहाँ सामने है तो फिर क्या दिक्कत है। तो ऐसे एग्जाम्पल देना, ऐसे डायग्राम के थ्रू, वो बिल्कुल अच्छा रहता है, कोई डाउट नहीं है, पूरा नंबर मिलेगा। यहाँ पे देखो पूरा चेक हो गया, कोई कटिंग नहीं हुआ। फिर दूसरा में चेन नेटवर्क है, चेन नेटवर्क में भी हेडिंग डालकर मीनिंग बताया पहले, और यहाँ देखो पूरा चेन नेटवर्क है, कैसे चेन फॉलो होता है, ऑन प्रोपराइटर ऑनर से लेकर managing director, managing director, superior, फिर सबऑर्डिनेट, ऐसे पूरा डायग्राम बनाया है। अब देखो क्वेश्चन एट बी बनाया है इसने, तो एट बी में क्या है देखते हैं, एट बी में क्या है इसने। एट बी में बोल रहा है choose the word which best expressly the meaning, मतलब वर्ड चुनना है। तो क्या था इसमें, क्रॉकर, क्रॉकर का मतलब ट्विस्टेड, यहाँ पे देख सकते हैं ट्विस्टेड सही हो गया, इज. तो इस तरीके से तुमको सॉल्व करना है, ये ग्रामर वाला है तो इसको बिल्कुल ग्रामर की तरह लेना। फिर देखो तीसरा क्या है, तीसरा में क्या बोल रहा है, जस्ट अ सेकंड क्वेश्चन में देखे तो तीसरा में बोल रहा है change the following into indirect speech. तो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट यार सेंटेंसेस वगैरह क्लियर रखना, एक्टिव पैसिव डायरेक्ट इनडायरेक्ट वो सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो उसको छोड़ना नहीं, तो इन सभी चीज़ों को जरूर फॉलो करना। फिर बोलता है क्वेश्चन एट सी, एट सी में क्या है, जरा क्वेश्चन में देख लेते हैं। एट सी में बोल रहा है राइट अ प्रिसाइज, अच्छा प्रिसाइज प्रिसाइजिंग राइटिंग बोल रहा है। तो देखो प्रिसाइजिंग राइटिंग में क्या किया है, बीच में हेडिंग डाल दिया, किस टॉपिक पे है उस टॉपिक को पहले बीच में डाल देना है, उसके बाद उसको समराइज फॉर्म में लिखना है और इसको अलग-अलग पैराग्राफ में नहीं लिखना है, एक ही साथ लिख देना है। तो ऐसा नहीं है कि बिल्कुल कहानी लिख देना, यहाँ पे देखो बिल्कुल इसने मिला कर लिखा है, कहीं अलग नहीं लिखा है। और इम्पॉर्टेंट एक वर्ड और है कि जितने भी इम्पॉर्टेंट कीवर्ड है उसको अंडरलाइन किया हुआ है, ये देखो अंडरलाइन किया है, तो अंडरलाइन भी कर सकते हो, कोई डाउट नहीं है। यहाँ पे देखो पूरे सात नंबर मिल गया आठ में से। फिर टेन ए बनाया है इसने, टेन ए में क्या है भाई, अगर हम टेन ए में जाएं तो टेन ए में सबसे पहले तो टेन ए में बता रहा है the listener has objective practical and control his emotion, और कम्युनिकेशन के बारे में बोल रहा है, लिसनिंग इन कम्युनिकेशन। ओके, तो कैसे किया है इसने, क्वेश्चन बीच में लिख दिया, फिर इसने देखो पैराग्राफ फॉर्म में इसको सॉल्व किया है कि क्या होता है इफेक्टिव का। अच्छा, इफेक्टिव कम्युनिकेशन का ही पार्ट होता है लिसनिंग फॉर अंडरस्टैंडिंग, ये सब शायद मैंने पढ़ा था, तो इसको देखो वो तुमको पढ़ना पड़ेगा, इफेक्टिव कम्युनिकेशन इंपॉर्टेंट है, उसको पूरा पढ़ना। यहाँ पे पैराग्राफ फॉर्म में लिख दिया है अलग-अलग, तो इस तरीके से लिख सकते हो। अब देखो टेन बी लिखा है, टेन बी में क्या था, एक्टिव पैसिव, देखो क्वेश्चन में आ गया ना, एक्टिव पैसिव बिल्कुल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, communication, active passive, direct indirect, फिर सेंटेंसेज में तुम्हारा वो सब वर्ड पूछ लेगा, इंपॉर्टेंट वर्ड, तो उन सभी चीज़ों को कर सकते हो। अगर ग्रामर नहीं है तो यार कॉम्प्रिहेंशन पोर्शन को क्लियर जरूर रखो, बहुत अच्छा मार्क्स आ सकता है, बीस नंबर ला सकते हो चालीस में, कम है क्या फिफ्टी परसेंट। अब देखो यहाँ पे एक्टिव पैसिव है, तो इसको तो तुम लोग को खुद ही करना पड़ेगा यार। देखते हैं भाई ने कैसे सॉल्व किया है। यहाँ पे देखो सीधे क्वेश्चन मार्क्स दे दिया और आंसर दे दिया। ये नहीं है कि तुम पहले क्वेश्चन लिखने गए फिर आंसर दे रहे हो, टाइम वेस्ट होगा, डायरेक्ट आंसर देना। एक नंबर का था, देखो भाई को पूरा एक नंबर मिल गया है। जिसने भी प्रेजेंट किया है यार आंसर तो बिल्कुल उसका गजब आंसर है। फिर देखो दूसरा एक्टिव पैसिव था, तो दूसरे में भी रोमन नंबर देकर उसका दो लाइन में आंसर दे दिया। तो आंसर हमेशा शॉर्ट में होना चाहिए, इसमें कोई डाउट नहीं है। टेन सी में क्या है, क्वेश्चन में देख लेते हैं। यहाँ पे टेन सी में बोल रहा है राइट एंड आर्टिकल। देखो मैंने कहा था तुम सभी को report writing, article writing, note making, precising writing और आपका कोई भी इत, इस, इस प्रकार का कॉमर्स, कॉमर्शियल, सॉरी कॉम्प्रिहेंशन का जो क्वेश्चन आता है वो पाँच नंबर का कुछ रहेगा। और यहाँ पे क्या बोल रहा है हम देख ले तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि fear of the fearless Indian army के बारे में बोल रहा है कि आर्टिकल बनाओ। यहाँ देखो पाँच नंबर का क्वेश्चन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं आई होप।
तो यहाँ पे भाई ने क्या किया है, हेडिंग बीच में डाल दिया, बेडी, और किसके द्वारा लिखा गया है, बाय, बाय, बाय का मतलब होता है कौन लिखा है, उसका नाम लिख देंगे। फिर पैराग्राफ फॉर्म में तुम लिख सकते हो, पहला पैराग्राफ में इतना है, फिर एक लाइन छोड़ देना, फिर दूसरे पैराग्राफ से स्टार्ट करना, दूसरे को भी ख़त्म करके तीसरे पैराग्राफ को लिख देना। वैसे ही इसका जैसे जैसे लंबा जाएगा वैसे वैसे आप कर सकते हैं। फिर देखो 5 नंबर था, भाई को 5 में से 3 मिला है, 2 मिला है, 1 मिला है और पूरे 6 नंबर मिल गए हैं 8 में से। फिर क्वेश्चन इलेवन ए इसने बनाया है। अब इलेवन ए में क्या है, इलेवन ए में बोल रहा है define the importance of para language. अच्छा पैरा लैंग्वेज है, ये भी कम्युनिकेशन से आ गया। देखो 2 नंबर, अभी तक कम्युनिकेशन से रिलेटेड 3 क्वेश्चन हम लोग बता चुके हैं कुछ, जो कि 5 से 6 नंबर तो यहीं कवर हो गया। पैरा लैंग्वेज का मीनिंग दे दिया, अब यहाँ पे मीनिंग और इम्पोर्टेंस बता दिया गया पैराग्राफ फॉर्म में। तो यार मीनिंग दे देना और इम्पोर्टेंस जो भी है उसका तुम लिख सकते हो। एक चीज़ का ध्यान रखना, पहले तुमको हेडिंग दे देना है, उसके बाद ही उसको मीनिंग बताना है। अब देखिए इलेवन बी है, तो भाई इलेवन बी में क्या है, इलेवन बी में select the correct meaning of idioms. अच्छा फ्रेज, फ्रेजेस है, फ्रेजेस वगैरह है, तो यार ये तो ग्रामर पोर्शन है, तुम अगर पढ़े हो तो कर सकते हो। और मान लो तुमको अगर कोई क्वेश्चन कोई सब पार्ट में नहीं आता है तो उसको छोड़ना नहीं है, क्योंकि देखो उसको छोड़ोगे तो यार कहीं ना कहीं एक निगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। उसके लिए तुम क्या करो, उसको लिए एक जगह छोड़ दो। बीसीआर का कोई भी क्वेश्चन बना रहे हो ना, तो आधा पेज से ज़्यादा लेगा ही नहीं ये सब छोटा-छोटा टॉपिक का क्वेश्चन, तो उसके लिए आधा पेज का गैप छोड़ देना और उसके आगे बढ़ जाओ, आगे का सब हेडिंग बन सॉल्व करो। बी नहीं आ रहा है सी सॉल्व करो, सी नहीं आ रहा है छोड़ दो, जगह छोड़ो और अगला क्वेश्चन को सॉल्व करो। इस तरीके से तुम्हारा टाइम बचेगा और आखिरी में तुमको उस सब हेडिंग का कुछ भी 1% भी आ रहा है तो वो भी लिख देना है, क्या पता उससे 0.5 भी मिल जाए। और यहाँ पे भाई एक एक नंबर के लिए मार होता है, मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ। अब देखो आगे क्या बोल रहा है, आगे हम अगर देखें इलेवन बी का हो ही गया। यहाँ पे तुम देख ही सकते हो रोमन नंबर देकर लिख दिया गया है जो भी आंसर था फ्रेजेस के बारे में। अब क्वेश्चन इलेवन सी, इलेवन सी में क्या है भाई, इलेवन सी में क्या बोल रहा है, फॉर्मल ईमेल बनाने के लिए बोल रहा है। मतलब जहाँ पे ऑफिशियल प्लेस पे जहाँ पे ईमेल करते हैं कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, वहाँ पे ऑफिशियल लैंग्वेज में ईमेल लिखना है। उसी का देखो 4 मार्क्स का तुम्हारा ईमेल आया है। तो सभी चीज़ इंपॉर्टेंट है, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए तुमको यार। सभी चीज़ करके जाना, बीसीआर में मत छोड़ना। ग्रामर तुमको नहीं आता है छोड़ दो, समझे, ग्रामर तुमको नहीं आता है ग्रामर छोड़ दो, लेकिन कॉम्प्रिहेंशन करके ही जाओ, क्योंकि वही तुमको असली मार्क्स दिलाएगा बीसीआर में। अगर तुम्हारा ग्रामर का जो हिस्ट्री है वो डल था तो।
तो ग्रामर का पोर्शन छोड़ दो अगर नहीं होता है तो, लेकिन कॉम्प्रिहेंशन का पोर्शन नहीं छोड़ना, वो तुम कर सकते हो यार। <clears throat> अब देखो ईमेल बनाया है तो ईमेल देखो किस तरीके से इसने सॉल्व किया है। क्वेश्चन इलेवन से लिख दिया, फिर टू किसको लिख रहा है यार, तुमको ईमेल बनाने नहीं आता है तो अपना लैपटॉप मोबाइल ओपन करो, देखो कैसे ईमेल भेजाया है। तुम किसी को ईमेल भेजो हो तो वहाँ पे फॉर्मेट जो निकल के आता है हूबहू उसी से रिलेटेड बनाना है। अब देखो पहले टू किसको भेज रहे हो, बाय कौन भेज रहा है उसका नाम लिखना है, फिर किस विषय पे है सब्जेक्ट, फिर किस उसका हेडिंग, फिर उसके बाद उसका डिटेल डाल देना है। एम्प्लॉय है मतलब एक ये एक डेजिग्नेशन है, डियर एम्प्लॉयर या डियर सर, डियर प्रिंसिपल, किसको तुम भेज रहे हो उसका नाम लेना है। उसके बाद ईमेल में जो भी कंटेंट है, बॉडी ऑफ कंटेंट है, उसको तुम डाल देना। और इम्पॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कीवर्ड जो भी है, ये देखो अंडरलाइन किया हुआ है, वो सभी कीवर्ड को बता देना कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट है। और बाकी तो नीचे में तुम देख सकते हो योर फेथफुली, ट्रूली फेथफुली, ये सब लिख कर अपना नाम दे सकते हो और अपना डेजिग्नेशन बता सकते हो कि भाई मैनेजर है, स्टूडेंट है, कौन है, फलना है, ढेकना है। तो ये सब चीज़ को तुमको सॉल्व करना पड़ेगा।